आज 3 जून 2021 की बाबा की साकार मुरली हैं। मुरली के महवाक्य हैं। मीथे बच्चे शुबाबा तुमारे फूल आदी स्वीकार नहीं कर सकते। क्योंकि वह पुज्य वह पुजारी नहीं बनते। तुम्हे भी संगम पर फूल हार नहीं पहनने हैं। प्रश्न हैं, भविश्य राज तक्त के अधिकारी कौन बनते हैं। उत्तर हैं, जो अभी मात पिता के दिल तक्त को जीतने वाले हैं। वही भविश्य तक्त नशिन बनते हैं। वंडर है, बच्चे मात पिता पर भी विज़े प्राप्त करते हैं, महनत कर मात पिता से भी आगे जाते हैं, गीत हैं छोडबी दे आकाश सिहासन, ओम शान्ति मीथे मीथे सिखिलते बच्चों ने गीत सुना, इस गीत से सर्वव्यापी का ग्यान तो उड़ जाता हैं, याद करते हैं, अब भारत बहुत दुखी हैं, रामा अनुसार यह सब गीत बने हैं, दुनिया वाले नहीं जानते, बाप आते हैं पतितों को पावन करने, वा दुखियों को दुख से लिबरेट कर सुख देने लिये, बच्चे जान गए हैं, वही बाप आया हुआ हैं, बच्चों को पहचान मिल गई हैं, स्वयम बेट बतलाते हैं, मैं साधारन तन में प्रवेश कर सारी सुरुष्टी के आदी मध्य अंत का राज सुनाता हूँ सुरुष्टी एक ही हैं, सिर्फ नई और पुरानी होती हैं, जैसे शरीर बच्चपन में नया होता हैं, फिर पुराना होता हैं, नया शरीर, पुराना शरीर, दो शरीर तो नहीं कहेंगे, है एक हैं, सिर्फ नई से पुराना बनता हैं, वैसे दुनिया एक ही हैं, नई से अ पुरानी होती है, नई कब थी, यह फिर कोई बता न सके, बाप आकर समझाते हैं, बच्चे जब नई दुनिया थी, तो भारत नया था, सत्युक कहा जाता था, वही भारत फिर पुराना बना है, इसको पुरानी ओल्ड वर्ल्ड कहा जाता है, न्यू वर्ल्ड से फिर ओल्ड वर्ल्ड बनी है, फिर उनको नया जरूर बनना है, नई दुनिया का बच्चों ने साक्षात कार किया है, अच्छा, उस नई दुनिया के मालिक कौन थे? बरोबर यह लक्ष्मी नारायन थे, आदी सनातन देवी देवता उस दुनिया की मालिक यह बाप बच्चों को समझा रहे हैं, बाप कहते हैं, अब निरंतर यही याद करो, बाप परमधाम से हम को पढ़ाने, राज्योग सिखाने आये हुए हैं, महिमा सारी उस एक की है, इनकी महिमा कुछ नहीं है, इस समय सब तुछ बुद्धी है, कुछ नहीं समझते यह में आता हो, तब तो गीत भी बनाया हुआ है, सर्व व्यापी का ज्यान तो उड़ जाता है, हर एक का पाट अपना अपना है, बाप बार बार कहते हैं, देह अभीमान छोड़, तुम आत्म अभीमानी बनो, और ओर्गंस द्वारा शिक्षाधारन करो, भल इस बाबा को चलते फिरते देखते हो, परन तु याद शुबाबा को करो, ऐसे ही समझो, शुबाबा ही सब कुछ करते हैं, ब्रह्मा है नहीं, बल इनका रुप इन आखों से दिखाई पड़ता है, तुम्हारी बुद्धी शुबाबा की तरफ जानी चाये, शुबाबा नहों, तो इनक आत्मा, इनका शरीर कोई काम का नहीं, हमेशा समझो, इसमे शुबाबा है, वह इन द्वारा पढ़ाते हैं, तुम्हारा यह टीचर नहीं है, सुप्रीम टीचर वह है, याद उनको करना है, कभी भी जिस्मों को याद नहीं करना है, बुद्धी योग बाप के साथ लगाना है, बच्चे याद करते हैं, फिर से आकर ज्ञान योग सिखाओ, परमपिता परमात्मा के सिवाए कोई राज योग सिखा न सके, बच्चों की बुद्धी में हैं, वही बैठ गीता का ज्ञान सुनाते हैं, फिर यह नौलेश प्रायलोग हो जाता है, वहा दरकार ही नहीं, राज धानी स्थापन हो गई, सदगती हो जाती है, ज्ञान दिया जाता है दुरगती से सदगती होने के लिए, बाकी वह तो सब है भप्ती मार्ग की बाते, मनुष्य जब तब दान पुन्य आदि जो कुछ करते हैं, सब भप्ती मार्ग की बाते हैं, इससे मुझे कोई मिल नहीं सकता, आत्मा के पंखर तूट गए हैं, पत्थर बुध्धी बन गई हैं, पत्थर से फिर पारज बनानी मुझे आना पड़े, बाप कहते हैं, अब कितने मनुष्य है, सरसो मिसल संसार भरा हुआ हैं, अब सब खत्म हो जाने हैं, सत्योग में तो इतने मनुष्य होते न नई दुनिया में वैभव बहुत और मनुष्य थोड़े होंगे यहां तो इतने मनुष्य है जो खाने के लिए भी नहीं मिलता है पुरानी रेतिली जमीन है फिर नहीं हो जाएगी वहा हे ही everything new नाम ही कितना मीथा है heaven, बहिष्ट, देवताओं की नई दुनिया पुरानी को तोड़ नई में बैठने की दिल होती है न अब है नई दुनिया स्वर्ग में जाने की बात इसमें पुराने शरीर की कोई value नहीं है शु बाबा को तो कोई शरीर है नहीं बच्चे कहते हैं बाबा को हार पहनाए परन्तु इनको हार पहनाएंगे तो तुम्हारा बुद्धियोग इसमें चला जाएगा शु बाबा कहते हैं हार की दरकार नहीं है तुम ही पुज बनते हो, पुजारी भी तुम बनते हो आपे ही पुझ आपे ही पुझारी तो अपने ही चितर की पुझा करने लगते हैं बाबा कहते हैं मैं न पुझ बनता हूँ न फूल आदी की दरकार है मैं क्यों यह पहनूँ इसलिए कभी फूल माला आदी लेते नहीं है तुम पुझ्ज बनते हो फिर जितना चाहिए उतना फूल पहनना। मैं तो तुम बच्चों का मोस्ट बिलवेड ओबिडियेंट फादर भी हूँ, टीचर भी हूँ, सर्वेंट भी हूँ, बड़े बड़े रोयल आदमी जब नीचे सही डालते हैं तो लिखते हैं मिन्टो कर अपने को लॉड कभी नहीं लिखेंगे। यहा तो स्री लक्ष्मी नारैन, स्री फलाना एक्तम श्री अक्षर डाल देते हैं तो बाप बेच समझाते हैं अब इस शरीर को याद नहीं करो, अपने को आत्मा निश्य करो और बाप को याद करो। इस पुरानी दुनिया में आ आत्मा और शरीर दोनों ही पतित हैं। सोना नो कैरेट होगा तो जेवर भी नो कैरेट। सोने में ही खात पड़ती हैं। आत्मा को कभी निरलेप नहीं समझना चाहिए। यह ज्यान तुमको अभी है। तुम आधा कल 21 जन मलिये प्रालब्द पाते हो तो कितना पुरुशा करना चाहिए। परन्तु बच्चे घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। शुबाबा ब्रह्मा द्वारा हमको शिक्षा दे रहे हैं। ब्रह्मा की आत्मा भी उनको याद करते हैं। ब्रह्मा विश्नु शंकर है सुक्ष्म वतनवासी। बाब पहले सुक्ष्म सुरुष्टी रचते हैं, निर्वान धाम उँच ते उँच धाम है, आत्माउं का निर्वान धाम सबसे उँच हैं, एक भगवान को सब भक्त याद करते हैं, परन्तु तमों प्रधान बन गए हैं, तो बाप को भूल, ठिकर भित्तर सब की पूझा करते रहते हैं, हम जानते हैं जो कुछ चलता है ड्रामा शूट होता जाता है ड्रामा में एक बार जो शुटिंग होती है समझो बीच में कोई पंची आदी उड़ता है तो वही घड़ी घड़ी रिपीट होता रहेगा पतंग उड़ता हुआ शूट हो गया तो फिर फिर रिपीट होता रहेगा यह भी ड्रामा का सेकेंड सेकेंड रिपीट होता जाता है शूट होता रहता है यह बना बनाया ड्रामा है तुम एक्टर्स हो, सारे ड्रामा को साक्षी हो देखते हो एक एक सेकेंड ड्रामा अनुसार पास होता है पत्ता हिला ड्रामा पास हुआ ऐसे नहीं पत्ता पत्ता भगवान के हुक्म से चलता है नहीं यह सब ड्रामा में नूद है इनको अच्छी रिती समझना पड़ता है बाप ही आकर राजयोग सिखलाते हैं और ड्रामा की नौलेज देते हैं चित्र भी कितने अच्छे बने हुए हैं संगम युग पर घड़ी का काटा भी लगा हुआ है कल्यूग अंत सत्यूग आदी का संगम है अभी पुरानी दुनिया में अनेक धर्म है नई दुनिया में फिर यह नहीं होंगे तुम बच्चे हमेशा ऐसे समझो हमको बाप पढ़ाते हैं हम गौडली स्टुडेंट हैं भगवानु आज मैं तुमको राजा उनका राजा बनाता हूँ राजे लोग भी लक्षमी नारायन को पूछते हैं तो उन्हों को पुझ बनाने वाला मैं हो जो पुझ थे वह अब पुझारी हो गए हैं तुम बच्चे समझ गए हो हम सो पुझ थे फिर हम सो पुझारी बने बाबा तो नहीं बनते हैं बाबा कहते हैं न मैं पुझारी हो न पुझ बनता हूँ इसलिए मैं न हार पहनता हूँ न पहनाने पड़ते हैं फिर हम क्यो फूलों को स्विकार करें तुम भी स्विकार नहीं कर सकते हो काईदे अनुसार उन देवताओं का हक है उनकी आत्मा और शरीर पवित्र है वही हकदार है फूलों के वहा स्वर्ग में तो है ही खुश्कुदार फूल फूल होते ही है खुश्बू के लिए बहनने के लिए भी होते है बाप कहते हैं अभी तुम बच्चे विश्णु के गले का हार बनते हो नंबर वार तुमको तक्त पर बेटना है जिनोंने जितना कल्प पहले पुर्शार्थ किया है अब करते हैं और करने लग पड़ेंगे नंबर वार तो है बुद्धी कहती है फलाना बच्चों बहुत सर्विसेबुल है जैसे दुकान में होता है सेथ बनते हैं भागिदार बनते हैं मैनेजर बनते हैं नीचे वालों को भी लिस्ट मिलती है यह भी ऐसे है तुम बच्चों को भी मात पिता पर जीत पानी है तुम वंडर खाते हो कर लायक बनाते हैं तक्त नशीन बनाने के लिए कहते हैं अब हमारे दिल रुपी तक्त पर जीत पहनने से भविश्य के तक्त नशीन बनेंगे पुर्शार्थ इतना करो जो नरसे नारायन बनो एम ओब्जेक्ट मुख्य है ही एक फिर किंगडम स्थापन हो रही है तो उसमें वरायटी पद हैं तुम्हें माया को जीतने का पूरा पूरा पुर्शार्थ करना है बच्चो आदी को भी भल प्यार से चलाओ परन्तु ट्रस्टी होकर रहो बक्ती मार्ग में कहते थे ना प्रभू यह सब आपका दिया हुआ है आपकी अमानत आपने ले ली अच्छा फि रोने की बात ही नहीं परन्तु यह है ही रोने की दुनिया मनुष कताहे बहुत सुनाते हैं मोहजीत राजा की कता भी सुनाते हैं फिर कोई दुख फील नहीं होता है एक शरीर छोड़ जाए दूसरा लिया वहा कभी कोई बीमारी आदी होती नहीं एवर हेल्दी निरोगी क आया रहती हैं, 21 जन्म के लिए, बच्चों को सब साक्षतकार होता है, वहा की रसम रिवाज कैसे चलती है, क्या ड्रेस पहनते हैं, स्वयम वर आदी कैसे होते हैं, सब बच्चों ने साक्षतकार किया है, वह पाट सब बीद गया, उस समय इतना ग्यान नहीं था, अग दिन प्रती दिन तुम बच्चों में ताकत बहुत आती चाती है, यह भी सब ब्रामा में नूंदा हुआ है, वंडर है ना, परमपिता परमात्मा का भी कितना भारी पार्ट है, खुद बेट समझाते हैं, भक्ती मार्ग में भी उपर बेट में कितना काम करता हूं, नीचे तो कल्प में एक ही बार आता हूँ, बहुत निराकार के पुजारी भी होते हैं, परन्तु निराकार परमात्मा कैसे आकर पढ़ाते हैं, यह बाद गुम कर दिये हैं, गीता में भी कृष्ण का नाम डाल दिया हैं, तो निराकार से प्रीत ही तूट गई हैं, यह तो परमात्मा ने ही आकर के सहेज योग सिखलाया और दुनिया को बदलाया, दुनिया बदलती रहती हैं, योग फिरते रहते हैं, इस रामा के चकरों को अभी तुम समझ गए हो, मनुष्यों कुछ नहीं जानते, सत्युक के देवी देवताओं को भी नहीं जानते, सिर्फ देवताओं की निशानिया रह गई हैं, तो बाप समझाते हैं, हमेशा समझो हम शुबाबा के हैं, शुबाबा हमको पढ़ाते हैं, शुबाबा इस ब्रम्भा द्वारा हमेशा शिक्षा देते हैं, शुबाबा की याद में फिर बहुत मजा आता रहेगा, ऐसा गौड फादर कौन? वह फादर भी है, टीचर भी है, सद्गुरू भी है कई बाप बच्चों को पढ़ाते भी है तो वह जरूर कहेंगे हमारा यह फादर टीचर है परन्तु वह फादर गुरू भी हो ऐसे नहीं होते है हाँ टीचर हो सकता है फादर को गुरू कभी नहीं कहेंगे इनका याने बाबा का फादर टीचर भी था पढ़ाते थे वह है हद का फादर टीचर यह है बेहत का फादर टीचर तुम अपने को गौड ली स्टुडन समझो तो भी अहो सोभाग्य गौड फादर पढ़ाते है कितना clear है, तो कितना मीठा बाबा है, मीठी चीज को याद किया जाता है, जैसे आशिक माशुक का प्यार होता है उनका विकार के लिए प्यार नहीं होता है, बस एक दो को देखते रहते हैं तुम्हारा फिर है आत्माओं का परमात्मा बाब के साथ योग आत्मा कहती हैं बाबा कितना ग्यान का सागर प्रेम का सागर हैं इस पतित दुनिया पतित शरीर में आकर हमको कितना उंच बनाते हैं गायन भी हैं मनुष्य से देवता किये करत न लागी वार सेकेन में बैगुंट में जाते हैं सेकेन में मनुष्य से देवता बन पड़ते है यह है एम आबजेक्ट उसके लिए पढ़ाई करनी शाये गुरु नानक ने भी कहा है ना मूत पलिती कपड़ धोई लक्षो सोब है ना बाबा कहते हैं मैं कितना अच्छा धोबी हूँ तुम्हारे वस्र तुम्हारी आत्मा और शरीर कितना शुद्ध बनाता हूँ तो इनको याने दादा को कभी याद नहीं करना है यह सारा कार्य शुबाबा का है उनको ही याद करो इनसे मेथा वह है आत्मा को कहते हैं तुमको इन आखों से यह ब्रह्मा का रद देखने में आता है परन्तु तुम याद शुबाबा को करो। शुबाबा इनके द्वारा तुमको कोडी से हीरे चैसा बना रहे हैं। अच्छा मीथे मीथे सिखिलते बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मोने। रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते। हम रुखानी बच्चों की रुखानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मोने और नमस्ते बाबा नमस्ते। धारना के लिए मुख्यसार पहली पॉइंट है, बाप के दिल रुपी तकत पर जीत पाने का पुर्शार्थ करना है, परिवार में प्रस्टी रहेकर प्यार से सब को चलाना है, मोह जीत बनना है, दूसरी पॉइंट है, योग बल से आत्मा को स्वच्छ बनाना है, इन आखों से सब कुछ देखते हुए, याद एक बाप को करना है, यहाँ फूल हार स्वीकार न कर, खुश्बुदार फूल बनना है, आज का वर्दान है, अपनी चंचल वृत्ती को परिवर्तन कर, सतो प्रधान वायू मंडल बनाने के जवाबदार स्रिष्ट आत्मा भव, अपनी चंचल वृत्ती को परिवर्तन कर, सतो प्रधान वायू मंडल बनाने के जवाबदार स्रिष्ट आत्मा भव, विशलेशन है, जो बच्चे अपनी चंचल वृत्तियों को परिवर्तन कर लेते हैं, वही सतो प्रधान वायू मंडल बना सकते हैं, क्योंकि वृत्ती से वायु मंडल बनता है वृत्ती चंचल तब होती है जब वृत्ती में इतनी बड़े कारिय की स्मृती नहीं रहती अगर कोई अती चंचल बच्चा बीजी होते भी चंचलता नहीं छोड़ता है तो उसे बांध देते हैं ऐसे ही यदि ज़्यान योग में बीजी होते भी वृत्ती चंचल हो तो एक बाप के साथ सर्व संभंधों के बंधन में वृत्ती को बांध दो तो चंचलता सहेज समाप्त होचाएगी आज का स्लोगन है अलबेले पन की लहर को समाप्त करने का साधन है बेहत का वैराक्य अलबेले पन की लेहर को समाप्त करने का साधन है बेहत का वैराक्य अच्छा, ओम शान्ति